उत्राखन विदासबा चुनाओं में बस कुछे दिन रह गए हैं ऐसे में सभी राजनितिक पाठिया अपना दमखम दिखा रही हैं तो है उत्राखन कॉंग्रेस की सै प्रभारी दिपिका सिंग पांडे ने कहा कि अपकी बार 50 सीटे लाकर कॉंग्रेस अपनी सरकार बनाएगी इसे को लेकर सवाधाता जोती सिंग ने बातचीत की दिपिका सिंग पांडे से उत्राखंड कॉंग्रेस की से प्रबारी दीपी का सिंग पांडे हमारे साथ यहाँ पर मौझूद है मैं ध्यरादून में बहुत तो सागते महिलाएं काफी आपके आसपस दिखाई दे रही हैं बहुत सपोर्ट आपको मिल रहा है अब यह बता दीजिए कि कितनी सीटे उत्राखंड में कॉंग्रेस ला लिए सीटे तो हम आपको पता यह भाजपा साथ से उपर हारने वाली है और हम साथ से जादा जीतने वाले हैं और इस सरकार को लाने में महिलाओं का बहुत बड़ा योगदान होगा महिलाओं के साथ जो भाजपा ने छल किया है चाहे वो महँगाई को पढ़ा करके हो चाहे उनके बच्चों को बेरोजगार करके हो चाहे यूगा महिलाओं की बेरोजगारी की दर को आप जानती है उत्राखंड में क्या है तमाम ऐसी बात हैं आज अकबार खोली है आपको पता चलेगा कि प्रसुता हॉस्पिटल तक नहीं पहुंच पारी तो इन तमाम धोके बाजी जो भाजपा ने की है उत्राखंड की महिलाओं को के साथ उसका जवाद देने का समय आ गया है हम सारी महिलाएं मिलकर के कॉंग्रिस की सरकार बना रहे उत्राखंड दिपिकाची मैंने खुद आपको देखा दिल्ली से लेकर उत्राखंड तक आप बार-बार मेहनत करती दिखाई दी एवन अभी कल भी आप गई हूती उत्राखंड के पहारी छेत्रों में आप जमीने इस तरपत आफी एक्टिव दिखाई दे रही है आखिर क कॉंगरेस पार्टी में मुझे ये मौका दिया है मैं जारकंड से संगठन में सक्रिये हुई मुझे पार्टी ने टिकेट दिया मैं इलेक्टेड हुई और आज राश्ट्रे इस तरपर मुझे काम करने का मौका मिल रहा है यूद कॉंगरेस में हो चाहे मैं मैं विबिन्स जिला दक्ष रहे करके आज मुझे जिम्मेदारी मिली है तो मैं बहुत आभारी हो पार्टी की कि मुझे इस तरह के मौके मिले और यह मेरी जिम्मेदारी है कि हमारी जो बहने अलग-अलग राज में जहां भी काम कर रही है संगठन के लिए समर्पित हो करके उन लोगों को और कैसे सशक बनाया जाए ताकि वो चुनावी राजनीती में भी और जो सरकार जब सरकार आती है तो सरकारी तंत में भी उन्हें उनका हिस्सा कैसे निल सकते हैं प्रियांका जी के सहवान के बाद मुझे पूरा भरोसा है कि सिर्फ कॉंग्रेस की महिलाएं नहीं बलकि आप जैसे भी जो सिक्षित पढ़ी लिखी महिलाएं और अपना योगदान दे रहे हैं समाज में उनका भी एक होसला बुलंद हुआ है ये एक पॉलिटिकल कैमपेंग नहीं है ये एक समाजिक रेवल्यूशन है मुझे भी बहुत खुशी होती कि यहां पर जादा से जादा महिलाओं को टिकेट मिलती तो लेकिन आज के दिन जो जीत की परिस्तिती को देखती है पार्टी भाजपा जो सवाल करती है वो ये क्यों नहीं बताती कि डबल इंजिन की सरकार रहते हुए आज लोगसभा राज़सभा में ये बहुमत में है इन्होंने महिला अरक्षन को क्यों नहीं पारित कर दिया तो हमारी बेनों को ऐसे भी मौका मिल जाता नहीं 50 प्रोटिशन मिलत 33 परसंट तो मिल जाता पहले वो अपने जो काम है उनको पूरा करे सोनिया जी ने उसको राज़सभा से पारित कराया था महिला अरक्षन के बिल को एक कानून क्यों नहीं बना देते ताकि हम महिलाओं के साथ और नयाय हो सकते है तो एक ऐसी पार्टी है महिलाओं को सशक्त करने के मामले में चाहिए उनकी सिक्षा की बात हो उनके स्वास की बात हो सुरक्षा की बात हो तमाम ऐसे फैसले एतिहासी पैसले कॉंग्रिस पार्टी ने लिए जिसका असर आपको समाज में दिखता है यह एक और बदलाव कावान प्यांका जी ने किया है उसका असर आने निश्चित करेगी 500 रुपए कैसे गैस सिलिंडर रखा जा सकता है मनमोहन सिंग जी ने किया था यह सिलिंडर कभी 500 के पार नहीं हुआ था जब UPA की सरकार्टी आज इनका समय यह क्यों नहीं कम कर देते नहीं कर सकते हैं उस अर्थ व्यबस्ता को अगर नहीं समझते सरकार चलाना नहीं जानते हैं तो उत्राखण की जब सरकार बनेगी और हम लозмलोगों की सरकार जब इस बात को सर्ठ साबित करेए तो हमसे सीख कर के केमरे में भी कर सकते हैं आज 2022 में ये राज्य का मुद्दा है और मुझे पूरा भरोसा है आने वाले दिनों में 2024 में भी हम लोग ये करके लिखाएंगे बहुत बहुत धन्यवलन से बाचित करने के लिए तो उत्रकन कॉंग्रिस की सेफर बारी दिपिका सिंग पांडे हमारे साथ यहाँ पर जुड़ी हुई थी वीडियो जनलिस्ट सुनील के साथ जोती सिंग एवन टीवी रहा